और भाई क्या हाल है, तो ये है लेटेस्ट evolution x का 7.6.2 अपडेट और इसके अंदर मैंने NGK Kernel को यहाँ पर जो है इंस्टॉल कर रखा है। अब NGK Kernel को कैसे इंस्टॉल करेंगे, कैसे सेटअप करेंगे इस रोम में, वो मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पर आपको कैसी परफॉर्मेंस मिलेगी, कैसा बैटरी बैकअप मिलेगा, प्लस क्या कुछ आपको एडिशनल चीज़ें मिलती हैं अगर आप NGK को इंस्टॉल करते हो Poco x3 Pro के ऊपर। चलो इन डिटेल में सभी चीज़ों के बारे में जानते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल चलते हैं सेटिंग्स में और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है Poco X3 Pro Android version 13 के साथ लेटेस्ट अपडेट मैंने इंस्टॉल कर रखा है। रिव्यू भी आ चुका है चैनल पे और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको जो है लेटेस्ट Kernel मैंने इंस्टॉल कर रखा है। इसके यहाँ पे आपको मिलेगा नो ग्रेविटी Kernel वर्जन 3.3.0 और ये फेब 25 से अपडेटेड है। अब इसको इंस्टॉल कैसे करना है उसके बारे में तो आगे बात करेंगे, बट सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ पर गैलरी में और मैं आपको चीज़ें चेक करवाता हूँ। तो सबसे पहले भाई चार्जिंग स्पीड आपको कुछ ऐसी देखने को मिल जाएगी अगर आप इसको इंस्टॉल करते हो। एंड चार्जिंग के टाइम में मैक्सिमम मेरे को 38 39 डिग्री के आसपास टेम्परेचर मिला। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर गीकबेंच 6 के स्कोर्स की, तो ये स्कोर्स आपको मिलेंगे NGK Kernel के ऊपर। और स्टॉक के साथ अगर आप इसको कंपेयर करना चाहते हो तो ये स्कोर्स आपको स्टॉक के ऊपर मिल जाएंगे। उसके बाद अगर हम CPU थ्रॉटलिंग ग्राफ की बात करें तो CPU बिल्कुल भी थ्रॉटल नहीं करता। जो CPU थ्रॉटलिंग ग्राफ है वो अराउंड सेम आपको मिलेगा। नंबर ऑफ GIPS भी आपको अराउंड सेम देखने को मिलेंगे जो हमें स्टॉक Kernel में मिलता है, जो कि आप चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा चीज़ें देखने को नहीं मिलती। अब रोम के अंदर जो है बैटरी बैकअप की बात कर लें तो मैंने जो है वैसे तो कंबाइन कर लिया, मैंने रीसेट नहीं किया स्टेट्स को, तो मेरे को विद BGMI और भाई प्रीवियस Kernel के साथ में जो है पूरा कंबाइंड कुछ ऐसा एक्टिव ड्रेन मिला और जो आइडल ड्रेन है वो काफ़ी अच्छा है। तो बैटरी कंजप्शन में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो बैटरी आपको कंजप्शन मिलेगा वो अच्छा है, नॉर्मल यूसेज में कोई मेजर यहाँ पर जो है आपको बैटरी ड्रेन नहीं मिलेगा। एंड 6,25,000 के आसपास मेरे को यहाँ पर जो है ये स्कोर्स मिले एंटूटू के। एंड जो थ्री डी मार्क के स्कोर्स हैं वो भी आपको मैं चेक करवा देता हूँ। तो ये स्कोर्स आपको थ्री डी मार्क के अंदर जो है NGK के साथ मिलेंगे और ये वाले जो स्कोर्स हैं ना वो आपको मिल जाएंगे इसके स्टॉक Kernel के साथ। एंड जब आप NGK Kernel को इंस्टॉल करोगे तो जो रोम है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथली वर्क कर रही है। एज you can see यहाँ पे जो है बिल्कुल स्टटरिंग वगैरह नहीं आएंगे। इवन अगर आप यहाँ पर जो है ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड भी देखोगे ना तो वो भी काफ़ी अच्छी आपको मिलेगी। बिल्कुल भी मेरे को यहाँ पर यूआई के रिगार्डिंग स्टटरिंग नहीं फेस करनी पड़ी। और हाँ, स्टॉक लॉन्चर है यहाँ पर और आप जो है ऑप्टिमाइजेशन देख सकते हो, हैप्टिक्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे से काम कर रहे हैं। एंड अब हम बात करते हैं फाइनल चीज़ की, वो है रोम के अंदर गेमिंग परफॉर्मेंस, जिसके लिए हम इसको इंस्टॉल करने वाले हैं। तो NGK के साथ भाई अगर आप यहाँ पे जो है गेमिंग करना चाहते हो 90 FPS में, तो मेरा जो फ़ोन का टेम्परेचर है भाई 48 49 के आसपास गया बिना स्क्रीन रिकॉर्डिंग के। एंड यहाँ पे अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देते हो तो वो मैक्सिमम भाई 40, 52, 53 के आसपास भी चला गया था। तो यहाँ पे ना कुछ इस तरीके से आपको हीटिंग इश्यूज तो ज़रूर मिलेंगे, बट एक चीज़ बता देता हूँ मैं, यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है ना वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की आपको मिलेंगी। लाइक जो एफपीएस है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल मिलेंगे। एंड एक चीज़ मैं आपको और रिकमेंड कर सकता हूँ, अगर आपको ज़्यादा ही हीटिंग इशू फील हो रहा है Poco x3 Pro में तो आप 60 FPS में स्विच कर सकते हो, आपको फ्लॉलेसली 60 FPS मिलेंगे। और जो टच रिस्पॉन्स है, जो यहाँ पे एमिंग है भाई, सब कुछ आपको टॉप नॉच मिलेगा। डेफिनेटली जो Kernel है वो आपको थोड़ा सा ओवरक्लॉक्ड देखने को मिल जाएगा, सो उसकी वजह से आपको हीटिंग इश्यूज तो फेस करने पड़ेंगे, बट जो परफॉर्मेंस है ना भाई वो टॉप नॉच आपको मिलेगी। आप ये चीज़ जो है ट्राई करोगे तो आपको डेफिनेटली पता चल जाएगा। एंड गेमिंग के लिए ये वाला कॉम्बो बेस्ट है। एंड रिसेंटली मैंने जो है अभी एक Evolution x और लेटेस्ट कंगारू एक्स के साथ भी वीडियो बनाया था, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हो। इंस्टॉलेशन से पहले हम बात कर लेंगे इसके प्रोफाइल्स की। तो यहाँ पे आपको एक ऐप मिल जाएगा डेडिकेटेड, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जस्ट इंस्टॉल करना। हाँ, इसके जो मोड्स हैं उसमें आपको बैलेंस्ड और यहाँ पे परफॉर्मेंस, बैटरी और गेमिंग एंड गेमिंग प्लस और कस्टम का ऑप्शन मिलेगा। सो अगर आप नॉर्मल यूज़ कर रहे हो तो बैलेंस के ऊपर सेलेक्ट करो, अगर आप बेंचमार्क्स वगैरह कर रहे हो तो परफॉर्मेंस ट्राई कर सकते हो एंड गेमिंग को भी ट्राई कर सकते हो। और साथ में थर्मल प्रोफाइल्स को मैंने ऑन कर रखा है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि थर्मल प्रोफाइल्स कैसे यूज़ करें, तो बैटरी में आ जाना, उसके बाद आपको थर्मल प्रोफाइल्स का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे जैसे थ्री डी मार्क को मेरे को जो है बेंचमार्किंग ऐप है I know, तो यहाँ पे मेरे को बेंचमार्क सेलेक्ट करना है, दैट्स इट, ये अप्लाई हो जाएगा ऑटोमेटिकली। जस्ट ऐसे ही आपको बाकी ऐप्स को भी सिलेक्ट करना है जो आप चाहते हो। और यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये चीज़ आपको मिलेगी। अब यहाँ पे ना अगर आप NGK ट्राई करना चाहते हो तो अपने फ़ोन को रूट करना होगा, क्योंकि ये वाला ऐप आपका वर्क नहीं करेगा भाई बिना रूट के। आपको इसको सुपर यूज़र की परमिशन प्रोवाइड करनी पड़ेगी। और यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हो, इसको मैंने परमिशन प्रोवाइड कर रखी है। उसके बाद इसके मोड्स आप चेंज कर सकते हो। अब इंस्टॉल कैसे करना है उसके बारे में बात करते हैं। तो बेसिकली सबसे पहले हम बैकअप को क्रिएट करेंगे जो कि होगा स्टॉक Kernel का। तो प्लस के ऊपर क्लिक करना, बूट एंड DTBO इनको सिलेक्ट करना और स्वाइप टू बैकअप कर सकते हो। इनकेस कोई बूट लूप वगैरह आता तो बैक रिकवरी के अंदर आके आप जस्ट इसके ऊपर क्लिक करना और इसको रिस्टोर कर सकते हो। तो ये चीज़ें आपको काम आएंगी। अब उसके बाद डाउनलोड में आना, जहां भी आप डाउनलोड करोगे, जैसे मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर रखा है, और इसको स्वाइप टू इंस्टॉल कर देना है। विद इन फ्यू सेकंड्स आपका जो Kernel है वो फ्लैश हो जाएगा। और रूटेड भी होगा ना फ़ोन तो वो अनरूट नहीं करेगा, ये पैच कर देगा उसको। और I think इसको आप नॉन रूटेड फ़ोन में भी ट्राई कर सकते हो, बट हाँ Poco x3 Pro के लिए है और किसी भी फ़ोन में ट्राई मत करना। सो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो एंड आप देन अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर सकते हो। और जो ऐप है वो कैसे सेटअप करना है ऑलरेडी मैंने बात कर ली है। That's all for this video, please subscribe करना एंड मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।